Hello friends, मेरा नाम है Samar. Samar experience YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएँगे हाई प्रेशर Pump कैसे बनाएँ। ये रहेगा मेड इन इंडिया, ये ख़राब नहीं होगा। आप इसे खुद अपने हाथ से घर पर ही बनाएँगे और ज़्यादा खर्चा भी नहीं है। दस बारह रुपये कुल खर्चा आएगा और बाकी घर की वेस्ट मटेरियल रहेगा। फ्रेंड्स, बहुत अच्छी चीज़ है, आप ज़रूर बनाइएगा इसे घर पे। ओके फ्रेंड्स, चलिए बताते हैं हम आपको।
तो फ्रेंड्स ये है मेरे पास पुराना चाइनीज़ Pump जो कि खराब हो चुका है, आपका भी खराब हो गया होगा। तो फ्रेंड्स आज हम बनाने वाले इस video में देसी Pump, बिल्कुल जुगाड़ से, यकीन मानिए। और दोस्तों स्टार्ट में आपने सिर्फ़ थोड़ा सा नमूना देखा है, अभी मैं आपको दिखाऊँगा भाई आगे क्या क्या कर सकता है। तो दोस्त मैंने एक इंच का यू पीवीसी का पाइप ले लिया है, बाईस इंच का लेंथ होती है जो कि मैंने उसकी नापी है, तो इतनी मुझे मेजरमेंट लगी तो मैंने बाईस इंच का लिया है। और ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग मजबूत पाइप होता है। थोड़ी सी फिनिशिंग कर लेते हैं। दोस्त मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया, प्लीज़ दोस्तों वीडियो कंप्लीट वॉच कीजिएगा। अब दोस्तों देखिए मैंने इसी की यहाँ पर शीट बना ली है, ठीक है, मैंने गैस पे हीट करके ये हीट गन से आप इसकी शीट बना सकते हो। इसे शीट लीजिएगा और अलग से एक 10 एम एम का यहाँ पीस और कट कर लिया है। इससे फ्रेंड्स मैं काफ़ी यहाँ तक काम लेने वाला हूँ। तो दो पीस मैंने देखिए अंदर से काट लिया और एक बाहर का लगा काट लिया है। अब यह है ज्वेलर साहब, बहुत बारीक होती है तार की तरह, इससे मैं काटने वाला हूँ। और काफी लोग मुझसे कहेंगे समर यार जुगाड़ है, नहीं फ्रेंड्स यकीन मानिए भाई बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है, प्लीज बने रहिए। तो देख सकते दोस्त दो मैंने यहाँ पर लगा ली, एक छोटा एक बड़ा, एक इंच का पाइप में से काट कर शीट बना ली है। और यहाँ पे फ्रेंड्स मुझे ज़्यादा ही, क्योंकि यहाँ पर प्रेशर है भाई, ये हाई प्रेशर Pump है, यहाँ फ्रेंड्स कहीं से भी लीकेज हो सकती है, तो मैं एक एक जो इसका जॉइंट है वो बहुत मजबूत तरीके से लगाना है। तो देखिए मैंने इस तरह से लगाया है और मैं फ्रेंड्स कैप टाइप की बना रहा हूँ, ठीक है। आप चाहो तो एंड कैप ला सकते हो, अच्छा है, लेकिन फ्रेंड्स प्रॉब्लम है कि भाई मुझे कम साइज लेना है और दोस्तों बहुत सस्ता बनाना है, ठीक है। एंड कैप नहीं लगानी, मुझे सस्ता बनाना है, तो मैं हर चीज़ यहाँ पर बनाऊंगा, इसी पाइप के बनाऊंगा और इससे पैसे बचेंगे और कुछ सीखने को मिलेगा। अब दोस्त यह है वाल्व, tube valve है, पाँच रुपए का एक बिल है मुझे, जो कि cycle repair होती है वहां पे मिल जाएगा आपको इजीली। और फ्रेंड्स ये हमारी वीडियो का शक्ति कपूर है, मतलब काफी मेन रोल है इसका, तो देख सकते हो इसमें हवा चली तो जाएगी, निकलेगी नहीं, ठीक है, तो बहुत बड़ा रोल है। और ये वाल्व मैं निकालता हूँ। फ्रेंड्स काफी लोगों को पता होगा मेरा सेकंड चैनल है तो समर एक्स में व्लॉग, तो उसमें फ्रेंड्स आपको पता होगा मेरा सेकंड जो घर है वो हमारा बन रहा है, तो वहाँ पाइप पर फिटिंग चले तो वहाँ से मैं पाइप लिया तो मेरे दिमाग में मैं बना दिया। तो देख सकते फ्रेंड्स मैंने दो होल कर दिया, अप्रोक्स टेन एम एम का मैंने गैप दे दिया है नीचे से, और मैं इसे लगा दूंगा। दोस्त यहाँ रहे आपको थोड़ा सा फिटिंग करनी है, मैं अच्छी से फिटिंग करनी, इतनी फिटिंग नहीं करनी भाई टूट जाए, अच्छी से फिटिंग करनी है। और एक तरीके मैं आपको और बताऊंगा। अब देखिए दोस्त ये जो देख रहा हूँ फ्रेंड्स, ये मेरे पास पुराना चाइनीज Pump पड़ा था, उसमें से मैंने निकाला है, ठीक है। तो उससे क्या होगा फ्रेंड, पैसे बच जाएंगे और भाई वैसे भी बीस पच्चीस रुपये आएगा मार्केट में, वैसे ला सकते हो, लेकिन पुराना Pump तो आप लगा सकते हो। अब देखिए फ्रेंड्स ये जो वाल्व है, ये वाल्व आप अगर आप अंदर से लगाओगे ना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि फ्रेंड प्रेशर पड़ेगा, ये निकल सकता है। तो मैंने फिलहाल बाहर से लगा दिया है, अच्छी तरह से ठुकाई करी है इसकी।
और आप जैसे अंदर चल गए और मजबूत रहेगा, निकलेगा तो बिल्कुल भी नहीं। अभी निकलेगा तो फ्रेंड्स अब भी बिल्कुल नहीं, लेकिन देखिए मैं फिर भी आपको एक तरीका बता रहा हूँ, आप ऐसा कर सकते हो। और मैंने दूसरा पाइप ले लिया है जो कि फ्रेंड रबड़ वाला है, देख सकते हो, जो कि आउटपुट है। और यहाँ पर मैं इसे लगा दूँ केबल टाइज अच्छे तरीके से। और फ्रेंड्स एक बात का खास ध्यान रहे, भाई ये हाई प्रेशर Pump है, आपको हर जॉइंट बहुत मजबूत लगाना है, बिल्कुल एयर टाइट लगाना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे जितने भी मैं जोड़ लगा रहा हूँ सब पे यहाँ पर इंस्टेंट ग्लू लगा रहा हूँ, प्लस एयर टाइट भी लगाऊंगा, जिससे फ्रेंड यहाँ से कोई लीकेज ना हो, प्लस मजबूती भी होनी चाहिए। तो आप चाहे तो एमसील भी लगा सकते हैं, लेकिन फ्रेंड उससे अच्छा एयर टाइट होती है, आप इसे जरूर लगाएं। जितने भी आपको लीकेज दिखे तो आप यहाँ पर लगा सकते हो, उससे क्या होगा फ्रेंड यहाँ पर मजबूती होगी, प्लस ये एयर टाइट भी बन जाएगा। तो लीजिए फ्रेंड्स यहाँ पर जॉइंट अच्छी तरह से बन चुके हैं। अब आते हैं दूसरे वाले जॉइंट पर। तो मैंने बताया फ्रेंड्स यहाँ पर आप एंड कैप लगा सकते हो, लेकिन भाई पैसे खर्च नहीं करने, हमें पैसे बचाने, प्लस भाई जुगाड़ तो जुगाड़ है, अच्छी तरह से काम भी करना चाहिए। ये आपको video के लास्ट में पता लग जाएगी किस तरीके से काम करता है। अभी तो मैंने फ्रेंड्स ये आपको छोटा सा नमूना दिखाया, और आप इसे एक नहीं बहुत सारे काम में से ले सकते हो, वो आपको बता दूंगा, देखते रहिए। अब दोस्त यहाँ पर मैंने हाफ इंच का यू पी वी सी का पाइप लेना है जिसके अंदर आएगा, तो अप्रोक्स 20 इंच का मैंने कट किया है, यहाँ से देख सकते हो, और ये अंदर बहुत ईजिली आ जाएगा। और यहाँ पे देखो अप्रोक्स सात आठ एम एम का पीस मैंने अलग से कट कर लिया है। वही फ्रेंड्स प्रक्रिया मैं दोबारा दोहराने वाला हूँ जो कि मैंने पहले करी थी, एक बाहर से लेना है कटिंग और एक अंदर से कट कर लेना है, ठीक है। तो ये मैं क्यों करने वाला हूँ अभी आपको पता लग जाए। देखिए मैंने इस तरह से लगाया और इस पर यहाँ पर इसको चिपका दिया, क्योंकि फ्रेंड्स हमें जितने भी यहाँ पर जॉइंट लगाने हैं बहुत अच्छी तरीके से लगाने हैं, कोई भी लीकेज यहाँ नहीं होनी चाहिए, मैंने बताया ना आपको। तो यहाँ पर आपको एयर टाइट लगा देनी है और उसके बाद चिपका देना है यहाँ पे अच्छी तरीके से। देखिए इस तरीके से। अभी दोस्त एंड कैप से भी अच्छा काम करेगी क्योंकि बहुत अच्छे तरह चिपक चुकी है, ठीक है। यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने ले लिया एक इंच यूपीसी का पाइप दोबारा से, जिसकी मैंने पूरी बॉडी बनाई थी। आठ इंच का मैं कट कर रहा हूँ और इसका बनाने वाला फ्रेंड्स मैं हैंडल जो कि थोड़ा मोटा होना चाहिए, तो मैंने 80 नंबर का सैंड पेपर लिया है और उससे मैं यहाँ पर चिपका दूंगा। अब चिपकाने फ्रेंड ध्यान है थोड़ी आपके पास इसे ट्राई स्क्वायर कहते हैं, जिसे गुनिया कहते हैं हिंदी में, तो इससे आप करते हो 90 डिग्री में बहुत अच्छी तरह फिट हो जाएगा। अब दोस्त यह है मेरे पास ट्रैक्टर का या डीसीएम का किसी चीज़ का, आप कार का कोई ले सकते हो, जो ट्यूब होती है, खराब वेस्ट मटेरियल है, फ्री में मिल जाएगा आपको ये। और ये एक इंची का जो यूपीवीसी का पाइप था उसका मैंने पीस ले लिया है और अंदर यहाँ मार्किंग कर दी है। अब आपके ऊपर बात है भाई कितना स्ट्रॉन्ग आप इसका वाल बनाने वाले हैं। फ्रेंड्स ये है असलियत में देसी जुगाड़। अब देखो फ्रेंड्स वैसे तो भाई ये बहुत सस्ता जुगाड़ है, बिल्कुल फ्री का जुगाड़ है, कोई भी आपको इतनी बड़ी ट्यूब तो दे ही देगा। लेकिन दोस्त आप यहाँ पर चप्पल होती है ना उसका भी यूज कर सकते हो। लेकिन फ्रेंड्स मैंने जैसे देखा चप्पल का प्रेशर नहीं आता जितना प्रेशर इसका हाई आता है, बहुत हाई प्रेशर है। क्योंकि फ्रेंड्स इसमें मैंने छः टिकले टाइप बनाए हैं, ये छः पीस मैंने बनाए हैं राउंड में। और इससे कहूँ फ्रेंड्स एक से प्रेशर तो दूसरे से, नहीं तो तीसरे से चौथे से, तो छः छः प्रेशर बहुत हाई प्रेशर की मानिए और मैं आपको दिखा दूंगा। तो फ्रेंड्स आप इजीली ला सकते हो। अब भाई यह है tyre स्पेशलिस्ट जो देख सकते हो ट्यूब है, ये डॉक्टर है इनका, तो इसे तो मैं हटा दूंगा क्योंकि फ्रेंड्स solution तो काम नहीं आएगी। इसकी अलग से मिलती है, पंद्रह रुपये की ट्यूब मिली है जो कि बहुत कम, मैंने कई बार इसका यूज़ भी कर लिया है तो बहुत कम लगेगी, और इस पर मैं चिपका दूंगा। और फ्रेंड्स ये इंपॉर्टेंट नहीं कि आप ऐसे चिपकाओ, मत चिपकाइए, क्योंकि अभी और हम दूसरा जुगाड़ लगाने वाले हैं, आप उसका कर सकते हो, वो बहुत बेस्ट रहेगा। मैं अभी आपको सिर्फ एक करके दिखाऊंगा, आप ऐसा कर सकते हो, कोई टेंशन नहीं है।
और थोड़ा सा हथौड़े से पीट देते हैं, थोड़ी सी उस पर खुंदास निकाल लेते हैं और मिड में एक पॉइंट लगाते हैं और यहाँ पर होल कर देते हैं। और इतने सारे ट्यूब से फ्रेंड्स ये बेनिफिट होगा, इसमें इसका प्रेशर बहुत हाई हो जाएगा, ठीक है, आप कितना प्रेशर दे सकते हो। दूसरा इसकी लाइफ भी बढ़ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर हाफ इंच पे यहाँ पर चिपकाने वाले हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने एक इंच अप्रोक्स यहाँ पे स्क्रू ले लिया है, थोड़े से यहाँ पर वाशे ले लिए हैं और इस तरह से मैं इसे लगाने वाला हूँ। तो अभी देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने नीचे बड़ा थोड़ा सा पॉइंट इसलिए लगाया था जिससे भी थोड़ा सा नीचे को आप इसे प्रेशर दो तो इस साइड में थोड़ा सा फटे नहीं। देखिए साइड में देख सकते हो बहुत अच्छी तरह से थोड़ा जो इससे पीछे जो मैंने पीस लगाया पीवीसी पाइप का शीट का, वो बिल्कुल फ्रेंड्स के इक्वल है अप्रोक्स, लेकिन बराबर नहीं है, थोड़ा सा आसपास ही है। तो उससे क्या होगा फ्रेंड्स, जब नीचे आप इसे धकेलोगे ऊपर लोगे तो भाई ये मुड़ेगा नहीं, ठीक है। तो इसकी एक पकड़ बनी रहेगी जो हमने पीछे शीट लगाई है। अब यहाँ पर जितने भी जॉइंट है आपको अच्छी तरीके से यहाँ पर लगा लेना है और हाफ इंच का एक पीस का पाइप में फिर मैंने मार्किंग कर ली है। और देखिए मैं इसे क्यों लगाने वाला हूँ ये देखते रहिए आप। तो मैंने खोल कर दिया है और ज्वेलर के साथ से दोबारा मैंने कट कर दिया है, देखिए। और ये क्या काम करेगा फ्रेंड, जब आप पंपिंग करोगे, हवा भरोगे cycle में, तो उसका बैलेंस बना करेगा जो आप हैंडल यूज करोगे। अब यहाँ पर कोई भी आप मोबिल ऑयल, कोई भी खराब ऑयल या ग्रीस या मस्टर्ड ऑयल तक भी यूज कर सकते हो, लेकिन फ्रेंड मोबिल ऑयल बेस्ट है या ग्रीस बेस्ट है, ठीक है, अच्छा काम करेगा। और इसे यहाँ पर फिक्स कर देते हैं। अब देखिए कितना अच्छी तरह से फ्रेंड यहाँ पर वाल लगा है, बस आपको इसी तरह से बिल्कुल फिट वाल लगाना है और बहुत अच्छी तरह से काम करेगा। देखिए आप इसके साउंड सुन सकते हैं, बिल्कुल लाइव फ्रेंड्स, कोई फ्रॉड नहीं, कोई भी फेक नहीं, मैं आपको बिल्कुल लाइव दिखा रहा हूँ। देखिए तो पूरी video में आपको दिखाऊंगा लाइव और टेस्टिंग बहुत अच्छी तरह से करके दिखाऊं, कोई फ्रेंड्स बिल्कुल फेक नहीं। अब यहाँ पर हम एक क्लिप और लगाएंगे, क्योंकि फ्रेंड्स हम पंपिंग करते हैं, हवा भरते हैं, तो भाई पैर से कुछ रोकने के लिए चाहिए। अब भाई यहाँ पर हम होल तो कर नहीं सकते इस पाइप में, बॉडी में होल करते तो भाई Pump बेकार हो जाएगा। तो मैंने अलग से थोड़े से पीस और ले लिए हैं पीवीसी के इस तरह से और यहाँ पर चिपका दिया है। अब तो चाइनीज Pump था मेरे पास पुराना, मैंने बताया था, उसका मैंने लगा दिया है। और अगर आप जो बारह चौदह गेज का आप वायर लगा सकते हो आयरन का, ला के कहीं से आपको मिल जाएगा, बहुत सस्ता मिल जाता है। और इस तरह से अब फ्रेंड्स मैंने काफ़ी video देखे भाई यूट्यूब पर, यकीन मानिए दोस्त वो बिल्कुल फेक पड़ी। देखिए ये मैंने फ्रेंड्स निकाला, मैं भाई पंचर तो है नहीं, मैं आपको निकाल के हवा दिखा रहा हूँ, मैं दोबारा से पंपिंग करूँगा, ये दोबारा से हवा भरूंगा। तो फ्रेंड्स क्या करते हैं लोग कि भाई उसमें हवा भरते हैं और पीछे से cycle उठा देते हैं, तो फिर ये लगता है कि हाँ भाई मतलब हवा भर गई, यानी कि tyre उठ जाता है। लेकिन फ्रेंड ऐसा नहीं है, मैं आपको बिल्कुल लाइव दिखा रहा हूँ, थोड़ी स्पीड इंक्रीज कर देता हूँ वरना टाइम ज़्यादा लग जाएगा, क्योंकि थोड़ा टाइम तो लगता ही है। और मैं कोई भी स्किप नहीं कर रहा, कोई कटिंग नहीं कर रहा, देखिए लाइव आपके बिल्कुल सामने है बिल्कुल, और बहुत अच्छी तरह से टाइट हो गया है। और अभी फ्रेंड्स मैं आपको बहुत अच्छी तरह से टेस्ट करके दिखाऊंगा इसे, जिससे आपको लगा हाँ भी है मतलब इंडियन जुगाड़ है भाई, फेल नहीं होने देंगे, बहुत अच्छी तरह से काम करेगा। देखिए मैं इसे निकालूंगा और इसका जो वाल था फ्रेंड्स वो भी उड़ गया, इतना हाई प्रेशर था, देख सकते हैं यहाँ पर, ये मुझे मिला नहीं, खैर मिल जाएगा बाद में। तो दोस्त अच्छे लगे तो प्लीज़ video को लाइक कर दीजिए। अब दोस्त चलते हैं अपने हथौड़े की तरफ। भाई घर में पड़ा था, काफ़ी देर बेचारी हवा निकली हुई थी, तो इसमें फ्रेंड्स आपको बिल्कुल लाइव पता लग जाएगा कि हाँ ये काम कर रहा है, क्योंकि tyre में बाई चांस पता नहीं लग पाती हवा जा रही है क्या है। तो मैं इसमें आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ और थोड़ा सा video फास्ट रखूँगा।
बनिए फ्रेंड्स, प्लीज़ video को स्किप मत कीजिए, मैंने कोई कटिंग नहीं की है, आपके सामने लाइव में करके दिखा रहा हूँ, तो इससे आपको पता लग जाए यहाँ भी समर तूने ठीक बनाई है। और काफ़ी लोग फ्रेंड्स ऐसी बात नहीं भरोसा करते हैं, तो प्लीज़ दोस्तों video को लाइक तो कर दीजिए। और फ्रेंड्स अगर आप एक घंटे के अंदर कमेंट करोगे तो मैं आपको जरूर हट दूंगा, मेरी तरफ से आपको हट मिलेगा। तो प्लीज़ कोई कमेंट करे अच्छी सी, video को लाइक कर दीजिए। और देखिए फ्रेंड्स बहुत अच्छी तरह से हमारा हथौड़ा तैयार हो चुका है और इसमें अगर ज़्यादा बनो तो फ्रेंड्स ये फट जाएगा। और फ्रेंड्स चलिए अब आते हैं bike के ऊपर। भाई आपको क्या बताऊँ भाई, मैंने इसमें अभी हवा निकाल ली, अब कोई मेरे पास bike तो थी नहीं भाई, तो भाई मैंने इसी में पंचर कर नहीं सकता था, भाई मैंने हवा निकाल दी। पापा को पता लगी तो भाई मुझे बहुत पीटेंगे पजामे से। और फ्रेंड्स मेरे हिसाब से इन्होंने बहुत अच्छा काम किया, जैसे कि चाइनीज चलता है ना Pump, ऐसी बहुत स्मूथ चल रहा है, 100% working है। और दोस्त सबसे खास बात भाई, इसका वाल खराब हो जाता है, फ्री फंड बदल लोगे, कोई पैसा खर्च नहीं करना आपको। काफी लोग मुझसे कहेंगे समर भाई तो यूपीवीसी का पाइप भाई फट जाएगा, नहीं फटेगा फ्रेंड, जो वाल पाइप आप देख रहे हो ना इससे भरा जा रहा है भाई, ये फट सकता है, लेकिन फ्रेंड जो यूपीवीसी का पाइप बॉडी बनी है वो नहीं फटेगी। और आपको लगे भाई ज्यादा मतलब मजबूत आप आयरन का बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो फ्रेंड्स प्लीज अभी कमेंट।